फ्रेंड्स, रक्षाबंधन का त्यौहार है जो आने वाला है और आज मैं आपके लिए बिना चाशनी के बनने वाली दो बहुत ही स्वादिष्ट मिठाइयों की रेसिपी लेकर आई हूँ। इनमें से जो हम एक mithai बनाने वाले हैं ना, उसे हम बिना चीनी के बनाएंगे और एक को बनाएंगे चीनी के साथ। घर में रखी हुई तीन से चार चीज़ों से आप इसको बनाकर तैयार कर लोगे। खाने में जितनी टेस्टी बनती है, बनाने में उससे भी कहीं ज़्यादा आसान है। तो I hope आपको आज की ये रेसिपीज़ अच्छी लगेंगी। तो चलिए फिर इनको बनाना शुरू करते हैं। इन मिठाइयों को बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक कटोरी लिया है बेसन। आपने कोई भी ना नाप के लिए कप या कटोरी सेट कर लेना है और हम इसमें तीन से चार चम्मच डालेंगे रवा यानी सूजी के। इसके बाद हम बेसन को जो गैस के लो फ्लेम पे है जो रोस्ट करेंगे और साथ में आधी कटोरी हमने इसमें डालना है घी। आधी कटोरी में से ना मैंने दो चम्मच घी है जो बचाकर अभी रख लिया। जैसे आपने एक कटोरी बेसन लेना है ना, उसमें तीन से चार चम्मच रवा डालना है और आधी कटोरी के करीब आपने उसमें जो देसी घी डालना है। घी को मेल्ट करके उसका नाप लीजिएगा और जैसे जैसे हम बेसन को गैस के लो फ्लेम पे भूनते जाएंगे ना, धीरे धीरे इसका टेक्सचर है जो चेंज होता जाएगा। अभी ये देखिए, अभी ये आपको इस तरह से लग रहा है ना, जैसे जैसे हम इसको भूनते जाएंगे ये चलाने में भी बहुत हल्का फील होगा, थोड़ा फ्लफ़ी सा हो जाएगा और धीरे धीरे ये जैसे जैसे रोस्ट होता जाएगा घी रिलीज़ करना शुरू कर देगा, घी को छोड़ना शुरू कर देगा। तो अभी ये देखिए पाँच से सात मिनट के करीब मुझे हो चुके हैं इसको भूनते और अभी देखिए आपको पता चल रहा होगा देखकर, जैसे मैं इसको चला रही हूँ ना तो बहुत ही ये फ्लफ़ी सा और चलाने में मुझे बहुत ही हल्का लग रहा है। तो अभी ये देखिए थोड़ा थोड़ा इसने घी भी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है और अभी इसका ना ज़्यादा कलर चेंज नहीं हुआ, हल्का सा कलर चेंज हुआ है क्योंकि हम इसको गैस के लो फ्लेम पे रोस्ट कर रहे हैं। जैसे जैसे इसको भूनते जाओगे ना आप गैस के लो फ्लेम पे, इसका कलर ज़्यादा चेंज नहीं होगा, लेकिन जो बेसन है वो बिल्कुल अच्छी तरह से जो रोस्ट हो जाएगा। और अब मैं इसमें ना थोड़ा सा डाल रही हूँ येलो लेमन फूड कलर, बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। और अभी देखिए, अभी इसको भूनते हुए मुझे जो बारह से पंद्रह मिनट के करीब होने वाले हैं। पहले से बेसन का कलर भी चेंज हुआ है और आपको देखकर ही पता चल रहा होगा इसने घी पूरी तरह से रिलीज़ कर दिया है और बेसन हमारा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। अब हम इस टाइम पे गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, जैसे ही बेसन को अच्छी तरह से रोस्ट कर लोगे ना, फिर आपने गैस का फ्लेम बंद कर देना और गैस फ्लेम बंद करने के बाद इसको एक से दो मिनट ऐसे चलाते रहना है। थोड़ा ना इसको हम ठंडा करेंगे, बिल्कुल ठंडा नहीं करना, बस दो मिनट के लिए चलाना है। इसके बाद हम इसमें आधी कटोरी डालेंगे पिसी हुई चीनी और दो चुटकी हमने इसमें डाला है हरी इलायची का पाउडर। मीठा आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा भी कर सकते हैं। और चीनी क्योंकि पिसी हुई है तो इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। मिक्सचर गर्म है तो बहुत ही ईजिली ये इसमें मेल्ट हो जाएगी। गैस का फ्लेम अब हमने बंद ही रखना। चीनी डालने के बाद भी ना अपने गैस का फ्लेम ऑन नहीं करना। और इसके बाद जिस भी ये ट्रे में आपने barfi जमानी है थाली में, उसको घी या ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा और barfi वाला मिक्सचर हम इसमें जो अच्छी तरह से फैला देंगे। घी या ऑयल लगाने से होता क्या, बाद में barfi बहुत ईजिली निकल आती है। और गार्निशिंग मैंने इसको किया है बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता से। इसके बाद आपने ना इसको फ्रिज में जो एक से दो घंटे के लिए रख देना है। और ये मैंने इसको एक से दो घंटे के बाद फ्रिज में से निकाला, ऊपर थोड़ा सा लगा दिया सिल्वर वर्क।
अगर आप बाहर रखोगे ना पंखे के नीचे तो थोड़ा सा इसको ज़्यादा टाइम लगेगा सेट होने में। और ये देखिए हमने पीसीज हैं जो इसके निकाल लिए हैं। बहुत ही बढ़िया हमारी ये जो barfi है ना बिना चाशनी के बनकर तैयार हुई है। और टेक्सचर देखिए आप, तोड़ते टाइम ही आपको पता चल रहा होगा, जैसे हम तार वाली चाशनी से barfi बनाते हैं ना वैसे ही इसका टेक्सचर आएगा। और इसे आप पंद्रह से बीस दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। इसी तरह से हम जो दूसरे इसकी mithai बनाने वाले हैं बेसन की, इसे हम बिना चीनी के बनाएंगे और इसे भी हमें जो बहुत ही इजी वे में बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं।
इन पेड़ों को बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कटोरी ले ली है बेसन। इसके लिए थोड़ा सा मोटे वाला बेसन मैंने यूज़ किया, आप कोई भी बेसन इसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अभी हम इस को बेसन को भूनते टाइम है ना जो गैस का फ्लेम पूरे प्रोसेस में लो रखेंगे। तो पहले हमने बेसन को ऐसे ही लो फ्लेम पे जो पाँच से छः मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। ड्राई रोस्ट करेंगे, अभी हम इसमें घी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। और आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको ऐसे लगातार चलाते रहना है। तो अभी ये देखिए बेसन को है मुझे भूनते हुए पाँच से छः मिनट के करीब हो चुके हैं। अब हम इसमें दो चम्मच डालेंगे रवा यानी सूजी के। रवा इसको बहुत ही दानेदार टेक्सचर दे देगी, पेड़े बहुत टेस्टी इससे बनेंगे। तो रवा डालने के बाद अभी हम बेसन को जो पाँच से सात मिनट के लिए और रोस्ट करेंगे। पाँच से छः मिनट हमने पहले इसको रोस्ट किया, पाँच से सात मिनट अब हमने इसको रोस्ट कर लेना। और ये देखिए जैसे जैसे भूनते जा रहे हैं ना इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है। तो अभी मैंने इसको है जो पाँच से सात मिनट के लिए और रोस्ट कर ली है। अब हम इसमें डालेंगे देसी घी, आप चाहें तो डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं। और दो से तीन छोटे चम्मच हम इसमें अभी घी के डालेंगे। जो छोटे वाला स्टील का चम्मच हम घर में यूज़ करते हैं ना उसी से मैंने इसका नाप लिया है। तो अभी हम घी को भी बेसन में अच्छी तरह से मिला देंगे। तो टोटल बेसन को भूनने में ना पंद्रह मिनट के करीब लग जाते हैं जब हम उसको गैस के लो फ्लेम पे भूनते हैं। तो अभी मैंने घी को इसमें अच्छी तरह से मिला दिया, मिक्सचर अभी भी काफ़ी सूखा लग रहा है। तो अभी हम इसमें जो एक से दो छोटे चम्मच घी के और ऐड कर देंगे। आपने ना थोड़ा थोड़ा करके इसमें घी डालना है। तो अभी ये देखिए छोटे वाले चम्मच है, मैंने एक से दो चम्मच इसमें घी और ऐड कर दिया और इसको भी इसमें अच्छी तरह से मिला देंगे। बस अभी हम इसमें इतना ही घी ऐड करेंगे, इससे ज़्यादा घी नहीं मिलाएंगे। जब हम बेसन को पहले खाली ड्राई रोस्ट कर लेते हैं ना तो घी उसमें कम लगता है। तो अभी ये देखिए घी को हमने इसमें अच्छी तरह से मिला दिया और बेसन हमारा अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देंगे बंद। इस चीज़ का ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम अब हमने बंद कर दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चुटकी हरी इलायची का पाउडर, ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज़ स्किप भी कर सकते हैं। और ये मैंने आधी कटोरी ली है जो गुड़ पाउडर आता है, गुड़ की शक्कर, वो आप अगर ये नहीं डालना चाहते ना तो इसकी जगह पे पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। पर एक बार आप इस तरह से गुड़ की शक्कर जो आती है, गुड़ पाउडर, उससे ये वाले पेड़े बनाकर देखिएगा, आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे।
तो अभी देखिए क्योंकि मिक्सचर काफ़ी गर्म है ना तो गुड़ इसमें बहुत ही ईजिली मेल्ट हो जाएगा। तो मिक्सचर हमारा बिल्कुल है जो mithai बनाने के लिए तैयार है। इसको हमने एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया और जैसे ये थोड़ा ठंडा हो जाता है ना, आपने बिल्कुल ठंडा नहीं करना, जब ये हल्का गर्म रह जाए, हाथों से आप इसको छू सको तो तब हम इसके बनाएंगे पेड़े। और पेड़े आप जिस भी शेप में चाहें, जैसे भी बनाना चाहें वैसे ही बना सकते हैं। मैं देखिए इस तरह से इसके पेड़े बना रही हूँ। अगर आपको बाय चांस मिक्सचर थोड़ा सूखा लगे तो फिर आप इसमें एक से दो चम्मच देसी घी गर्म करके डाल सकते हैं। तो अभी हमने ये देखिए एक पेड़ा बना लिया है। इसी तरह से हम बाकी सारे पेड़े हैं जो वो भी बनाकर तैयार कर लेंगे। और मैंने इन पेड़ों की गार्निशिंग की है ऊपर थोड़े से पिस्ता लगाकर और सिल्वर वर्क। और मैं अभी आपको तोड़कर इनका टेक्सचर दिखाती हूँ, आपको देखकर ही पता चलेगा बहुत ही सॉफ्ट ये वाले हमारे पेड़े हैं जो बनकर तैयार हुए हैं। और गार्निशिंग आप जैसे भी चाहें ना इनकी कर सकते हो। और इन पेड़ों को आप आराम से जो 10 से 12 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हो। तो I hope आपको आज की ये जो रेसिपीज़ हैं अच्छी लगी होंगी। चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जल्दी हम लोग मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए।